सभी को मेरा राम राम। लास्ट वीडियो में हमने त्रिभुज के विषय में पढ़ा था, जिसमें त्रिभुज और त्रिभुज के प्रकार के विषय में हमने डिस्कस किया था। आज हम इसके कुछ प्रश्न और बनते हैं, जैसे पहला है मध्यिका। मध्यिका के बारे में पढ़ेंगे। जो रेखा त्रिभुज के किसी कोण के सामने वाली भुजा को दो भागों में विभक्त करती है, बांटती है, उसे मध्यिका कहते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये आपके पास त्रिभुज बनी हुई है ए बी सी। इस त्रिभुज में जो ए डी रेखा है ये है त्रिभुज की मध्यिका, और ये बी सी रेखा को दो समान भागों में बांट रही है, इक्वल इस रेखा को बनाती है। तो इसे कहते हैं मध्यिका। जो किसी चाहे बी से निकलेगी ये मध्यिका, चाहे सी से निकलेगी। जैसे ये ए कोण से निकल रही है तो ये बी सी रेखा को दो भागों में बांट रही है। अगर ये मध्यिका हम बी से लगाते हैं तो ये ए सी रेखा को दो बराबर भागों में बांटेगी। अगर हम सी से लगाएंगे तो ए बी जो रेखा है इसको ये दो समान भागों में बांटेगी। अगला है आधार कोण। जो कोण आधार पर बनाया होता है उसे आधार कोण कहते हैं। जैसे आप चित्र में देख रहे हैं, इसमें दो कोण नीचे बने हुए सत्तर सत्तर डिग्री के, तो ये जो कोण है इनको हम कहते हैं आधार कोण। मीन जो आधार पे बने हुए कोण होते हैं उनको हम आधार कोण कहते हैं। अगला है शीर्ष कोण। त्रिभुज के शीर्ष पर बने कोण को शीर्ष कोण कहते हैं। जैसे आप चित्र में देख रहे हैं, ये ऊपर जो कोण बना हुआ है, नीचे मैंने पहले आपको यही चित्र दिखाया था आधार कोण के लिए, अब मैं इसको शीर्ष कोण के लिए आपको दिखा रहा हूँ। नीचे दो कोण बने हुए सत्तर सत्तर डिग्री के, तो ये है आधार कोण, और ए पे जो कोण बना हुआ है ऊपर ये है इसका शीर्ष कोण। अगला हमारा है लंब। त्रिभुज के शीर्ष से आधार पर खींची गई सीधी रेखा जो नब्बे डिग्री की हो को लंब कहते हैं। जैसे आप चित्र में देख रहे हैं, एक त्रिभुज बनी हुई है ए सी बी, इस रेखा पे, इस त्रिभुज पे एक रेखा है बी जी, तो बी जी जो रेखा है ये है लंब। इस त्रिभुज का बी से सीधा जो है नब्बे डिग्री पे एंगल बना हुआ है, इसको हम कहते हैं लंब। लंब हमेशा नब्बे डिग्री का होता है, ये फैक्ट है। और लंब पे मैं विशेष रूप से अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, इसमें बहुत सारे प्रश्न बनते हैं जो कमीशन में आ सकते हैं, इस पर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। अभी मैं फिलहाल आपको सिर्फ इसकी डेफिनेशंस के बारे में समझा रहा हूँ और लंब क्या है हल्की सी इसके ऊपर थोड़ी दृष्टि हम डाल रहे हैं। अगला है परिकेंद्र। त्रिभुज की भुजाओं के लंब समद्विभाजकों का संगम बिंदु परिकेंद्र कहलाता है। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, एक त्रिभुज बनी हुई है ए सी बी, और इसमें हमने लंब गिरा रखे हैं, जैसे एक लंब है ए एफ, एक है डी बी और एक है सी ई। तो इन सभी का जो केंद्र बिंदु है ओ जो है, जो ओ दिखा रखा है, ये है हमारा परिकेंद्र। लंब समद्विभाजकों का संगम बिंदु है ये, इसको हम कहते हैं परिकेंद्र। अगला है अंतःकेंद्र। त्रिभुज के कोणों के समद्विभाजकों के संगम बिंदु को अंतःकेंद्र कहते हैं। अब ये है, पहले हमारे पढ़ा था परिकेंद्र। परिकेंद्र होता है लंब समद्विभाजक, अगर लंब जहाँ पे इकट्ठे मिल रहे हैं वो है परिकेंद्र। और त्रिभुज के जो कोणों का समद्विभाजक, अगर कोणों को हमने बांट रखा है, जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये जो आपका केंद्र बीच में बना हुआ है ये है अंतःकेंद्र। जैसे आप देख सकते हैं ये त्रिभुज हमारे पास बनी हुई है ए सी बी, तो जो सी कोण है इसको हमने हाफ कर दिया, इसका यहाँ से हमने लंब नहीं गिना रखा है, इसका आधा हमने किया है, तो ये दो भागों में बट गया, तो ए और दो कोण बन गए। एक कोण जो हमारा है ए पे जो बना हुआ है इसको भी दो भागों में बांट दिया, तो ये सी आपका बन गया तीन और चार, और बी कोण को भी हमने दो भागों में बांट दिया तो पाँच और छः, तो एक ही त्रिभुज में अंदर जो डिवाइड करके छः कोण बन गए हैं। तो सेंटर जो इनका बन रहा है सभी कोणों का समद्विभाजक जो बन रहा है, ये रेड कलर से जो आपको इंडिकेट हो रहा है ये है अंतःकेंद्र, मतलब कि कोणों के समद्विभाजक, और कोणों का समद्विभाजन किया है उन रेखाओं से जो सेंटर बनता है, जो रेखाएं जहाँ पे इकट्ठी मिल रही है वो है हमारा अंतःकेंद्र, उसे हम अंतःकेंद्र कहते हैं। अगला है केंद्रक। त्रिभुज की मध्यिकाओं के संगम बिंदु को त्रिभुज का केंद्रक कहते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, देखो हमने इस तरह के दो प्रश्न पहले पढ़े हैं। पहले हमने पढ़ा था परिकेंद्र मीन्स लंब समद्विभाजक, दूसरा हमने पढ़ा था अंतःकेंद्र। अंतःकेंद्र मीन्स रेखाओं का नहीं हुआ था, इसमें कोणों का समद्विभाजन हुआ था। और जो हमारा केंद्रक है, केंद्रक होता है कि कोणों के सामने वाली भुजा को दो भागों में बांटता है। मंदिका का ये डेफिनेशन है कि मंदिका होती है जो कोण के सामने वाली भुजा को दो भागों में बांटता है। तो उन जो रेखाएं निकलेगी कोणों से, उनका जो एक ही केंद्र बनेगा जहां वो इकट्ठी मिलेगी वो हमारा होता है केंद्रक। जैसे कि आप देख रहे हैं ये जो हमारी बनी हुई है त्रिभुज बनी हुई है, इसका सेंटर जहाँ पे ये रेखाएं मिल रही है ये है केंद्रक। ये यहाँ पे दर्शाया भी है चित्र में, आप देख सकते हैं। इस तरह से इसको कहते हैं हम केंद्रक। अगला हमारा है लंब केंद्रक। त्रिभुज के शीर्ष लंबों के संगम बिंदु को त्रिभुज का लंब केंद्रक कहते हैं।
ये आप देख सकते हैं चित्र में, जैसे चित्र बना हुआ है, ये है ए बी सी, एक त्रिभुज है और ए से लंब गिरा हुआ है ए डी, बी से लंब ई और सी का लंब है सी एफ। तो इन तीनों लंब का जो एक ही केंद्र बना हुआ जहां ये तीनों लंब आपस में मिल रहे हैं, इसको हम कहते हैं लंब केंद्रक। ये हमारा है लंब केंद्रक। इस तरह हम इसको इंडिकेट करते हैं, इस तरह हम इसको दिखा सकते हैं। अगला हमारा है त्रिभुज का अंतरंग। तल के उस भाग को कहते हैं जो त्रिभुज से घिरा हो, त्रिभुज का अंतरंग कहते हैं। जिसे आप देख सकते हैं त्रिभुज में, आप चित्र में आप देख रहे हैं ये त्रिभुज बनी हुई है, इसके अंदर जो ब्लैक कलर की त्रिभुज बनी हुई है, बाहर की जो लाइन है ब्लैक कलर की, ये इसमें अभी इंक्लूड नहीं होती है। अंदर का जो कलर है, जो ग्रीन कलर की जो त्रिभुज बनी हुई है, इसको हम कहते हैं त्रिभुज का अंतरंग। इसमें लाइन इंक्लूड नहीं है, ये आगे मैं डेफिनेशन इसमें बताऊंगा अभी। तो ये ये जो कलर एक ही बना हुआ है, रेड कलर, सॉरी अपना ग्रीन कलर है, ये है त्रिभुज का अंतरंग, इसको हम त्रिभुज का अंतरंग कहते हैं। अगला है त्रिभुजाकार प्रदेश। त्रिभुज और त्रिभुज के अंतरंग के सम्मिलन को त्रिभुजाकार प्रदेश कहते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, मैंने लास्ट क्वेश्चन में भी आपको बताया था, जब मैंने त्रिभुज का अंतरंग आपको समझाया था, उसमें हमने इसको अंदर का जो कलर है वो हमने इसको इंक्लूड किया था, वो होता है अंतरंग। और इसमें हम जो त्रिभुजाकार प्रदेश है, इसकी मैंने डेफिनेशन आपको बताई थी, त्रिभुज और त्रिभुज के अंतरंग के सम्मिलन को, मीन्स जो ब्लैक कलर की लाइन है ये भी इसमें इंक्लूड होगी, जो पूरा जो ये क्षेत्र बनता है इसको हम कहते हैं त्रिभुजाकार प्रदेश।
अगला हमारा है विषमकोण त्रिभुज। जिस त्रिभुज का कोई भी कोण समान ना हो उसे विषमकोण त्रिभुज कहते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये त्रिभुज बनी हुई है, इसमें एक कोण तीस डिग्री का है, एक कोण एक सौ दस डिग्री का है और तीसरा जो कोण है ये चालीस डिग्री का है। तो तीनों कोण इसके विषम है, मीन्स अलग अलग है, इसको हम कहते हैं विषम कोण त्रिभुज। ये कुछ हमारी परिभाषाएं थी जो आज हमने पढ़ी है। इसके बाद एक दो वीडियो मैं अलग से बनाऊंगा मंधिका पे और लंब पे, क्योंकि इस पे जो है बहुत सारे इसके प्रश्न बनते हैं और अगर इसी में इसमें समझाता मैं तो थोड़ा लंबी वीडियो हो जाती, इसलिए मैं इस पर अलग से दो वीडियो बनाऊंगा। और नेक्स्ट वीडियो जो हम देखेंगे या तो मंधिका पे या लंब पे, और बाकी जो त्रिभुज है इसके जो एग्ज़ाम में हमें आया हुआ है, जितने भी हमने कमीशन अभी तक दिए हैं उन कमीशनों में जितने प्रश्न बनते हैं इसके बीस पच्चीस प्रश्न और इसके बनते हैं त्रिभुज के गुणों के आधार पे, तो वो उसके ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। तो तब तक के लिए best of luck, thanks for watching my channel Drawing Study.